नमस्कार, मैं विक्रम पटेल आप सभी को आपके अपने ही चैनल Sikhen Kuchh Alag में हार्दिक स्वागत करता हूं। दोस्तों, ये ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज एंड आइडेंटिटीज की सातवीं वीडियो है, जिसमें आज हम लोग स्टार्ट करने वाले हैं कि किसी भी एक्सरसाइज में यानी प्रश्नावली में ट्रिग्नोमेट्री की क्वेश्चन कैसे पूछे जाते हैं और उसका सॉल्यूशन कैसे निकाला जाता है। ये हम लोग इस वीडियो में स्टार्ट करने वाले हैं, यानी क्वेश्चन को कैसे सॉल्यूशन यानी क्वेश्चन का सॉल्यूशन कैसे करते हैं, ये हम लोग आज से शुरू करने वाले हैं। इतने दिन से हम लोग क्या कर रहे थे, इसके पहले वाले वीडियो में हमने सारे फार्मूले यानी क्या क्या फार्मूला यूज होता है, जैसे पिछले वीडियो में हमने क्या जाना था कि सिद्ध करना था, क्या सिद्ध करना था कि sine square theta plus cos square theta बराबर वन होता है, यानी इसमें तीन मोस्ट वीवीआई फार्मूला थे, इसे सिद्ध करना सीखे थे। उसके पहले वाले वीडियो में हमने क्या सीखा था कि यदि किसी समकोण त्रिभुज में एक यानी किसी कोण के लिए एक अनुपात दिया रहेगा तो अन्य त्रिकोणमितीय अनुपात कैसे ज्ञात करते हैं, ये भी हम लोग सीख चुके हैं। और उसके साथ साथ लंब कर्ण और आधार के बीच के ये जो रिलेशंस होते हैं ये भी हम लोग ए टू जेड अच्छी तरह से देख लिए थे। लेकिन दोस्तों मैं फिर से इस वीडियो में वो चीज को बताऊंगा ताकि बार-बार आपको देखने से सुनने से याद हो जाना चाहिए और समझ में आ जाना चाहिए। तो दोस्तों हम लोग किस प्रकार से यानी किस टाइप से क्वेश्चन पूछे जाते हैं ये हम लोग पहले देख लेते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं क्या है हमारा टाइप वन, यानी किस टाइप से, यानी जो जिस टाइप से ये क्वेश्चन पूछा जाता है उसका ये टाइप वन है, यानी पहला टाइप है। तो यहाँ पे क्या है, किसी समकोण त्रिभुज की, जी हाँ क्या बोला जा रहा है, किसी समकोण त्रिभुज की भुजाएं ज्ञात रहने पर, यानी किसी, किसी भी प्रकार का समकोण त्रिभुज हो सकता है। मान लीजिए कि ABC समकोण त्रिभुज है या पी क्यू आर हो सकता है, एम एन हो सकता है, यानी कोई भी नाम हो, यानी किसी भी प्रकार के समकोण त्रिभुज की भुजाएं ज्ञात रहने पर, यानी किसी भी प्रकार के समकोण त्रिभुज की भुजाएं आपको दिए रहेंगे और क्या उसके किसी न्यून कोण के त्रिकोणमितीय अनुपातों को ज्ञात करने पर आधारित प्रश्न। तो दोस्तों इसमें हम लोग किस प्रकार के प्रश्न का सॉल्यूशन निकालेंगे, यानी एक समकोण त्रिभुज रहेगा, उसकी सभी भुजाएं दिए रहेंगे, क्या जैसे लंब कर्ण और आधार होता है ये सभी दिए रहेंगे। तो इसके क्या बोला जा रहा है, अन्य त्रिकोणमितीय अनुपात को ज्ञात करने पर, यानी साइन थीटा का क्या मान होगा, कॉस थीटा, यानी जिस कोण से आप चलेंगे, जैसे मान लीजिए साइन ए का मान कितना होगा, साइन पी का मान कितना होगा, इस प्रकार से ये क्वेश्चन पूछा जाएगा। कब, जब समकोण त्रिभुज के तीनों भुजाएं दिए रहेंगे। तो दोस्तों सबसे पहले इसमें जो जरूरत होती है उस जरूरत वाले चीज को हम लोग देख लेते हैं। तो वो क्या है, यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने क्या लिखा है, sine theta cos theta tan theta. तो यहाँ पे आप देख सकते हैं इस ट्रायंगल में, ट्रायंगल ए बी सी में हम लोग ये काम कर रहे हैं। वो भी हम लोग क्या शुरू से हम लोग देख रहे हैं कि क्या हम लोग यहाँ पे मैं ए कोण से चल रहा हूं, यानी ए कोण का नाम हम क्या रखे हैं, थीटा रख दिए हैं। तो दोस्तों यहाँ पे सबसे पहले लंब कर्ण और आधार को आप जान लीजिए, क्या है, थीटा के सामने जिस कोण से आप चलते हैं उसके सामने की भुजा को क्या कहते हैं, उसके सामने की भुजा क्या कहते हैं, लंब कहते हैं। लंब को इंग्लिश में क्या कहते हैं, परपेंडिकुलर, जिसे शॉर्ट में क्या लिखते हैं, पी। तो ये हो गया।
और क्या समकोण, यानी समकोण कौन है? समकोण ये कौन है हमारा 90 डिग्री, तो 90 डिग्री के सामने वाली भुजा क्या कहते हैं? कर्ण कहते हैं। तो क्या कर्ण एसी कर्ण है, जिसे हम क्या हाइपोटेनस बोलते हैं या हाइट, तो एच हो गया। और तीसरी कोण कौन बच गई? सी, तो सी के सामने की भुजा क्या होगी? बेस यानी आधार, तो इसे बी लिखते हैं। तो उसी प्रकार से क्या होता है, साइन थीटा का मान क्या होता है? P by H, cos theta का मान क्या होता है? B by H, tan theta का मान क्या होता है? पी बाई बी, और कॉसेक थीटा का मान कितना होता है, यानी साइन थीटा का ये उल्टा होता है cosec theta H by P, cos theta का उल्टा क्या होता है? Sec theta H by B, tan theta का उल्टा क्या होता है? Cot theta B by P. दोस्तों इसे याद करने के लिए मैं एक और शॉर्टकट भी तरीका बताया था, वो मैंने क्या बताया था, वो क्या बताया था मैंने, लाल बटा कक्का, एल ए एल लाल बटा कक्का, के के ए, लाल बटा कक्का मैंने बताया था। इसका मतलब दोस्तों क्या होता है, एल, एल से क्या होता है दोस्तों, एल से हम लोग समझने के लिए ऐसे होता नहीं है, एल से लंब हो गया और यहाँ पे क्या है ए, ए का मतलब क्या हो गया आधार, आधार, और के का मतलब क्या हो गया कर्ण, यानी के से कर्ण। जैसे मान लीजिए किसी का नाम होता है ना, जैसे भी, भी से विक्रम हो गया, भी से विकास हो गया, इस प्रकार से हम लोग समझ लेते हैं इस टॉपिक पे। तो ये क्या है, सबसे पहले क्या है, एक एक जैसे एक एक बट्टा को ले लेना है, क्या है सबसे एल बाई के है, तो एल बाई के हो गया। उसके बाद क्या है ए बाई के है, ए बाई के है, उसके बाद क्या है एल बाई ए है, यानी लंब बटा कर्ण। तो सबसे पहले हम लोग क्या देखते हैं, क्या लिखते हैं, साइन कॉस, उसके बाद टेन लिखते हैं। यहाँ लिख सकते हैं साइन, यहाँ पे लिख सकते हैं कॉस, यहाँ पे लिख सकते हैं क्या टेन, यानी लाइन से ये पढ़ते हैं पहला वन टू थ्री, इसमें भी ऐसे लिख दिए। तो साइन थीटा का मान कितना आया एल बटा के, यानी लंब बटा कर्ण। कॉस थीटा का मान कितना आया आधार बटा कर्ण। टेन थीटा का मान कितना आया लंब बटा आधार। यानी इस प्रकार से हम लोग सिंपल में सीख सकते हैं और आसानी से देख भी सकते हैं, लिख भी सकते हैं। तो ये समझ गए आप। तो उसी प्रकार से यहाँ पे क्या है, यानी थीटा जिस कोण से आप चलते हैं, पिछले वीडियो में मैंने फुल डिटेल में इसे बताया है, तो प्लीज आपसे एक रिक्वेस्ट है कि पिछले वीडियो को जरूर देखें आप। ये हो गया हमारा। तो दोस्तों अब हम देखते हैं कि किस प्रकार से इसमें क्वेश्चन पूछे जाएंगे। क्वेश्चन यहाँ पे आप देख सकते हैं क्या है क्वेश्चन। दोस्तों इसमें मैं केसी सिन्हा, जी हाँ मैं केसी सिन्हा बुक से पढ़ाता हूँ। केसी सिन्हा बुक का क्वेश्चन आंसर कराने वाला हूँ, यानी क्वेश्चन को सोल्यूशन कैसे करते हैं, ए टू जेड क्वेश्चन को मैं सोल्व करके वीडियो आपको प्रोवाइड कराने वाला हूँ। और दोस्तों केसी सिन्हा से, केसी सिन्हा बुक को बनाने से ये फायदा होता है कि उसमें क्या होता है एनसीईआरटी, जी हाँ मैं यहाँ पे लिख देता हूँ क्या एनसीईआरटी, यहाँ पे मैं लिख देता हूँ एनसीईआरटी, एनसीईआरटी, इसे आप बीटीसी बोले या एनसीईआरटी, ये हो गया इंग्लिश मीडियम हिंदी मीडियम जो भी हो।
तो एनसीईआरटी या बीटीसी हो गया, और दूसरी क्या है हमारा? भारती भवन। दूसरा क्या है हमारा? भारती भवन। दूसरा हमारा भारती भवन, ये हो गया। दोस्तों ये केसी सिन्हा में क्या हो गया, या आलोक भारती आप यूज करेंगे, आलोक भारती का बुक यूज करेंगे। केसी सिन्हा में क्या होता है, ये तीनों बुक को मिलाकर के ही सभी क्वेश्चन एक ही में, इसका जो सो, ए, क्या बोलते हैं एग्जाम्पल रहेगा तो बीटीसी का क्वेश्चन रहता है, इसका जो क्वेश्चन रहेगा तो इसमें का एग्जाम्पल रहता है, यानी इस प्रकार से इसमें क्वेश्चन रहते हैं। तो मैं एग्जाम्पल को इसलिए आपको बता रहा हूं, समझा रहा हूं, बनवा रहा हूं, क्योंकि ये जो क्वेश्चन है वो एनसीईआरटी यानी बीटीसी में भी रहता है। ये क्वेश्चन रहता है, उसमें का एग्जाम्पल इसमें का क्वेश्चन रहता है, और इसमें का एग्जाम्पल उसमें का क्वेश्चन रहता है, यानी एक दूसरे का अपोजिट रहता है, यानी एक दूसरे को मिलाकर के ही एक बुक बनाया जाता है। तो ये आप समझ गए दोस्तों। उससे पहले मैं आपको एक और चीज बता दूं, यहाँ पे आप देखिए क्या है क्वेश्चन हमारा है, एग्जाम्पल वन है हमारा, यदि किसी समकोण त्रिभुज ABC में, क्या है हम लोग का समकोण त्रिभुज ABC में है, कोण बी 90 डिग्री, यानी कोण बी क्या है, एक समकोण है, कोण बी क्या है, समकोण है, और ए बी का मान कितना दिया हुआ है 3 सेंटीमीटर, और BC का मान कितना दिया हुआ है 4 सेंटीमीटर। तो बोल रहा है क्वेश्चन, तो निम्नलिखित के मान ज्ञात कीजिए। निम्नलिखित का मतलब दोस्तों ये होता है, निम्नलिखित जो नीचे लिखे गए हैं उसके मान को आप ज्ञात करें। तो यहाँ पे क्या लिखा गया है, पहला है हमारा tan C, पहला क्या है हमारा tan C, यानी tan C का मान आपको ज्ञात करना है, और दूसरा क्या है tanA, यानी tanA का भी मान आपको ज्ञात करना है। दोस्तों यहाँ पे मैं एक और चीज आपको मैं बता देता हूं कि आपको इसी प्रकार से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे मैं ए बी सी एक ट्रायंगल मैंने ले लिया है, ये समझाने के लिए मैं लिया हूं, और इसमें बोला जा रहा है क्या, tan C tan A। अब इसका मतलब दोस्तों होता क्या है, तो इसका मतलब दोस्तों ये होता है, यानी आपको एंगल ए से भी चलना है और एंगल सी से भी चलना है। तो सबसे पहले दोस्तों यहाँ पे मैं आपको बता दूं कि 90 डिग्री, 90 डिग्री कौन सा है, कौन, कोण बी है। तो 90 डिग्री के सामने वाली भुजा को क्या कहते हैं, तो उसे हम क्या कहते हैं, कर्ण कहते हैं। उसे क्या कहते हैं, 90 डिग्री यानी समकोण के सामने की भुजा को क्या कहते हैं, कर्ण कहते हैं, जिसे हम क्या लिखते हैं शॉर्टकट में एच लिखते हैं, एच लिख दिए यानी हाइपोटेनस, एच हम लिख दिए। दोस्तों एक बात आप यहाँ नोट कर लीजिए कि कर्ण, कर्ण आप किसी भी एंगल से चलेंगे, आप कोण ए से चलिए या कोण सी से चलिए, कर्ण अपने जगह से कभी इधर उधर नहीं जाता है, कर्ण अपने जगह पे ही रहता है। तो ये एक चीज हो गया, ये तो बदलेगा ही नहीं। कौन बदलता है, हमेशा बदलेगा लंब और आधार। लंब और आधार क्यों बदलता है, क्योंकि आप जिस एंगल से यानी जिस कोण से चलेंगे तब उसका मान बदलता है। वो कैसे, मैं आपको बता दे रहा हूं। यदि मैं कोण ए से, कोण ए से चलूंगा तो क्या हो जाएगा, कोण ए से, तो कोण ए के सामने की भुजा क्या कहते हैं, लंब कहते हैं, यानी जिस कोण से आप चल रहे हैं, तो कोण ए से हम चल रहे हैं। इसमें दोस्तों मैं लिख देता हूं ताकि इसी प्रकार से लिखना है। सबसे पहले क्या मैं लिखता हूं, ट्रायंगल यानी त्रिभुज ए बी सी में, त्रिभुज ABC में मैं चल रहा हूं, क्या हम लोग त्रिभुज ABC में है, त्रिभुज ABC में मैं चल रहा हूं, क्या है, कोण ए के लिए, कोण ए के लिए, यानी कोण ए के लिए हम लोग काम कर रहे हैं, कोण ए के लिए। तो कोण ए के लिए सबसे पहले हम लोग जो हल्का होता है वो क्या होता है, कर्ण, यानी कर्ण क्या होता है, 90 डिग्री के सामने की भुजा। तो 90 डिग्री के सामने की भुजा क्या होगी, ए सी। तो सबसे पहले हम लोग लिख लेते हैं कर्ण, कर्ण बराबर क्या होगा दोस्तों, ए सी, ए सी भुजा होगी, ए सी, ए सी हो गया, जिसे क्या एच हम लोग बोलते हैं, ये हो गया ए सी। अब क्या होता है, लंब किसे कहेंगे, कर्ण इसलिए मैं पहले लिख रहा हूं क्योंकि कर्ण अपने जगह से नहीं हिलता है, नहीं इधर उधर जाता है। तो कर्ण हो गया, और क्या बच गया हमारा, लंब। तो लंब कैसे निकालेंगे, तो क्या जिस कोण से आप चल रहे हैं उस कोण के सामने की भुजा, तो सामने की भुजा क्या है, BC है। तो यहाँ पे हम लिख देते हैं BC। लंब को हम लोग क्या बोलते हैं, परपेंडिकुलर, यानी पी से लिखते हैं इसे। और तीसरा क्या बच गया हमारा, आधार। तीसरा क्या बच गया हमारा, आधार। तो तीसरा का मतलब ये होता है जो तीसरा कोण बच गया, तो क्या हम लोग कोण ए के लिए तो चल ही रहे हैं, तो इसको अलग कर दीजिए। कोण बी यानी क्या है, 90 डिग्री के सामने, तो इसका भी काम हो गया, हट गया। तो तीसरा यही ना बचा है, यानी इसका अपोजिट तीसरा यही ना बचा है सी। तो कोण सी के सामने की भुजा क्या कहलाएगी, आधार कहलाएगी, यानी ए बी कहलाएगी। तो यहाँ पे हम लिख देते हैं ए बी, ए बी हो गया आधार इसका, तो आधार क्या कहते हैं, बी। ये हो गया कोण ए के लिए, लेकिन वही हम लोग चलेंगे कोण सी के लिए। अब हम लोग कोण सी के लिए चलते हैं, कोण सी के लिए, कोण सी के लिए हम लोग चलते हैं। तो कोण सी के लिए चलेंगे तो वो क्या होगा, देखिए अब हम लोग कोण सी के लिए चलते हैं, इसे मैं रेड पेन से कर देता हूं हाईलाइट। कोण सी से हम लोग चलेंगे तो कोण सी के लिए क्या होगा, अब कर्ण तो अपनी जगह पे ही रहेगा, कर्ण क्या है, कर्ण, कर्ण तो अपनी जगह पे ही रहेगा, ऐसी ही कर्ण रहेगी, कर्ण ऐसी ही हो जाएगा। और दूसरा क्या है हमारा लंब। अब चलिए, अब लंब का मतलब क्या होता है, जिस एंगल से आप चल रहे हैं उसके सामने की भुजा। तो किस एंगल से हम लोग चल रहे हैं, कोण सी से चल रहे हैं, तो कोण सी के सामने की भुजा क्या है, ए बी है। तो क्या हो जाएगा इसमें, ए बी हो जाएगा। अब यहाँ पे क्या है, तीसरा बच गया हमारा आधार। तो तीसरा कोण कौन बचा हुआ है, कोण बी का तो काम हम लोग कर ही लिए, क्या होता है वो कर्ण होता है। कोण सी के लिए तो हम लोग काम कर ही रहे हैं, तो कौन, कोण ए ही बचा हुआ है, कोण ए बचा हुआ है, तो कोण ए के सामने की भुजा BC, BC क्या कहलाएगी, आधार कहलाएगी। तो ये डाउट होता है, इसे आप हमेशा के लिए क्लियर कर लीजिए, मैं बार बार ये चीज को मैं बताते रहता हूं। तो इसी प्रकार से चलिए हम लोग क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं।
दोस्तों, मैं थोड़ा टाइम ज्यादा लेता हूं, लेकिन दोस्तों मैं बहुत ही बारीकी से फुल डिटेल में क्वेश्चन को बताता हूं ताकि आपके किसी भी प्रकार के डाउट नहीं रहेंगे। दोस्तों सबसे पहले मैं फिगर को बनाता हूं, यानी हम लोग फिगर को बनाते हैं। किसी भी प्रकार के क्वेश्चन दिए जाते हैं तो सबसे पहला काम होता है फिगर बनाना। तो सबसे पहले हम लोग फिगर बनाते हैं। क्या है, किसी समकोण त्रिभुज ABC में, अब चलिए हम समकोण त्रिभुज ABC बना लेते हैं। समकोण त्रिभुज एक ABC बनाते हैं। चलिए समकोण त्रिभुज में एक ABC बना लेता हूं। इसी प्रकार से आप भी एक फिगर बना लीजिए। तो मैं बना लेता हूं। उसमें क्या है, कोण बी 90 डिग्री है, यानी कोण बी यानी 90 डिग्री तो हमारा यही आ रहा है परपेंडिकुलर एक दूसरे का। तो यहाँ पे मैं 90 डिग्री इसको क्या बोलूंगा, मैं कोण बी बोलूंगा। ये क्या है हमारा कोण बी, कोण बी हो गया हमारा 90 डिग्री। तो मैं यहाँ पे बी लिख दिया, मैंने बी लिख दिया। उसके बाद क्या है, अब ए बी तो हमने लिख दिया, अब ए यहां भी लिख सकते हैं, ए यहां भी लिख सकते हैं, ये नहीं दिया गया है न, किसी भी प्रकार के इसमें नहीं दिए जाते हैं, सिर्फ आपका 90 डिग्री वाला ही दिया जाता है। तो मैं इसे ए मान लेता हूं और बी तो हमारा ये हो गया और सी हो गया। अब चलिए, अब यहाँ पे क्या है, ए बी का मान कितना दिया हुआ है, तो ए बी का मान 3 सेंटीमीटर दिया गया है। ए बी का मान कितना दिया गया है मेरे फ्रेंड, तो 3 सेंटीमीटर। तो ए बी का मान हम लोग लिख लेते हैं, क्या है हमारा three C M, three C M हो गया। उसके बाद क्या है हमारा BC, उसके बाद क्या है हमारा BC। तो BC का मान कितना दिया गया है, BC का मान 4 सेंटीमीटर। तो मैं यहां पे लिख देता हूं इसे 4 सेंटीमीटर, 4 सेंटीमीटर, 4 सीएम हो गया। अब दोस्तों बात आती है कि इसमें तो दो भुजाएं ही दिए गए हैं, तो तीसरी भुजा निकलेगी कैसे? अब तीसरी भुजा हम निकालेंगे नहीं तो फिर हम अन्य त्रिकोणमितीय अनुपात कैसे ज्ञात करेंगे, क्योंकि उसमें तो लंब, कर्ण और आधार तीनों आते हैं। और यहाँ पे क्या, यहाँ पे तो हमारे दो ही दिए गए हैं, दो ही भुजा दिए गए हैं। तो दोस्तों हम तीसरी भुजा भी निकाल सकते हैं, वो किसकी मदद से, तो पाइथागोरस प्रमेय की मदद से। इसके पहले वाले वीडियो में भी मैं बताया था कि पाइथागोरस प्रमेय में होता क्या है, पाइथागोरस प्रमेय में क्या फॉर्मूला होते हैं, ये मैंने आपको फुल डिटेल में बताया था। तो यहाँ पे मैं उसी का प्रयोग करूंगा। तो सबसे पहले हम लोग चलेंगे क्या, पाइथागोरस प्रमेय से निकालते हैं। सबसे पहले हम लिख लेते हैं, इसका हम लोग सॉल्यूशन निकालते हैं। इसमें तो को, किसी भी प्रकार की कोई मानने की जरूरत ही नहीं है, क्योंकि ऑलरेडी दिया गया है कि ABC एक समकोण त्रिभुज है। उसके बाद क्या है, कोण बी क्या है, 90 डिग्री का है। तो यहाँ पे मैं लिख लेता हूं क्या, सबसे पहले इसमें क्या दिया गया है, ए बी। अब चलिए हम लोग क्या करते हैं, सबसे पहले हम किसी भी कोण यानी पाइथागोरस प्रमेय से क्या होता है, लंब स्क्वायर जोड़ आधार स्क्वायर बराबर कर्ण स्क्वायर, यानी कर्ण स्क्वायर बराबर वो होता है। तो सबसे पहले हम लोग किसी भी एंगल से चलते हैं तो वो निकल जाएगा। चलिए हम लोग एंगल ए से चलते हैं।
ये हो गया हमारा एक भुजा दिया गया है ए बी, तो हम लोग लिख लेते हैं ए बी बराबर कितना दिया गया है, ए बी बराबर थ्री सेंटीमीटर, बी सी बराबर, बी सी बराबर कितना है फोर सेंटीमीटर। तो ये हो गया हमारा। तो क्या हम पाइथागोरस प्रमेय से तीसरी भुजा भी निकाल सकते हैं आराम से, आसानी से। तो चलिए दोस्तों, इसमें तीसरी भुजा की जरूरत है नहीं, लेकिन हम आपको निकाल कर बताते हैं ताकि आपको इस प्रकार से क्वेश्चन दिए जाएंगे तो आप वहां पे आसानी से निकालेंगे। क्योंकि यहाँ पे क्या टेन और टेन सी और टेन ए का मान निकालना है, तो क्या टेन में तो सिर्फ पी और बी का ही जरूरत होता है, यानी लंब और आधार का जरूरत होता है। तो क्या इस एंगल से चलेंगे तो लंब और आधार दिया गया है, इस एंगल से चलेंगे तो लंब और आधार दिया गया है, तो इसका मान निकालना है। लेकिन दोस्तों मैं आपको बता दे रहा हूं ताकि आप, मैं फुल डिटेल में क्वेश्चन दिया जाए या नहीं दिया जाए उससे कोई मतलब नहीं, आपको सीखने से मतलब है। तो क्या है, यदि मैं तीसरी भुजा निकालना चाहता हूं तो क्या पाइथागोरस प्रमेय से लिख सकते हैं, लिख सकते हैं क्या, पाइथागोरस, पाइथागोरस प्रमेय से, पाइथागोरस प्रमेय से हम लिख सकते हैं। अब इसमें कर्ण क्या है, एसी है, यानी सबसे जो लंबा आपको दिखेगा वही तो कर्ण होता है 90 डिग्री के सामने। तो यहाँ लिख सकते हैं एसी स्क्वायर बराबर लिख सकते हैं ए बी स्क्वायर जोड़ बी सी स्क्वायर। चलिए ए सी स्क्वायर बराबर क्या रहा है हमारा, ए सी स्क्वायर बराबर आया हमारा क्या, ए बी स्क्वायर। तो ए बी का मान कितना है, थ्री का square whole square plus four का हम लोग होल स्क्वायर कर देते हैं। अब चलिए ए सी स्क्वायर बराबर क्या आ रहा है, कितना हो जाएगा, थ्री थ्री जा नाइन प्लस फोर फोर जा सिक्सटीन। तो ए सी स्क्वायर बराबर कितना है हमारा, सिक्सटीन और नाइन जोड़ेगा ट्वेंटी फाइव। अब चलिए यहाँ पे एक चीज और आप देखिए, यहाँ स्क्वायर है तो ये बराबर के उधर ले जाएगा स्क्वायर को, तो ये रूट में हो जाता है। तो ए सी बराबर क्या निकलेगा हमारा, रूट अंडर पच्चीस बराबर क्या होता है पांच। ये हो गया हमारा एसी बराबर कितना है पांच सेंटीमीटर। एसी बराबर कितना है, मैं सेंटीमीटर लगा देता हूं। दोस्तों मैं ये एक्स्ट्रा बताया हूं। दोस्तों इस चैनल के यही एक विशेषता है कि इसमें एक्स्ट्रा यानी एडवांस में भी हर चीज को बताया जाते हैं, बहुत ही बारीकी से हंसते खेलते हम लोग हर चीज को सीखेंगे। ये एग्जाम्पल यानी टाइप वन का क्वेश्चन है, इसलिए मैं बार बार इसे बहुत ही बारीकी से फुल डिटेल में बता रहा हूं। और इसके बाद में हम लोग डायरेक्ट क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। तो ये हो गया हमारा। अब चलिए हम लोग कोण ए से चलते हैं, कोण ए से चलते हैं। सबसे पहले क्या, कोण ए के लिए, कोण ए के लिए चलिए हम लोग कोण ए के लिए काम करते हैं। कोण ए के लिए हम लोग चलेंगे। चलिए यहाँ पे हम लोग क्या, कोण ए के लिए चल रहे हैं। तो कोण ए के लिए हम लोग चलेंगे तो क्या, कोण ए के सामने की भुजा क्या है, बीसी है, तो इसमें लंब क्या हो जाएगा, लंब लिखते हैं, लंब, लंब जिसे हम क्या पी बोलते हैं। तो पी बराबर इसमें क्या हो जाएगा, बीसी, यानी इसके सामने की भुजा यही है, तो यहां लिख सकते हैं बीसी, बीसी लिख सकते हैं। तो बीसी का मान कितना दिया गया है, फोर, फोर सेंटीमीटर, तो फोर हो गया। अब इसमें क्या आधार यानी इसके सामने की भुजा तो ये एच हो जाएगा, ये एच हो जाएगा, एच तो अपने जगह से हिलेगा ही नहीं, तो ये एच हो गया, तो इस कोण से हम लोग काम कर लिए, और जिस एंगल से चल रहे हैं तो उसका भी काम कर लिए, लंब बोलते हैं। और तीसरा जो ये कोण बच गया उसके सामने की भुजा क्या कहते हैं, आधार बोलते हैं। तो आधार इसमें क्या हो जाएगा, आधार, आधार तो उस आधार क्या बी बेस बोलते हैं, तो बी लिख देंगे। तो बी इसमें क्या है, ए बी है, तो ए बी, तो ए बी का मान कितना दिया गया है, ए बी का मान कितना है, थ्री सेंटीमीटर, यहाँ फोर सेंटीमीटर। अब चलिए, अब हम लोग क्या टेन ए का मान निकालते हैं, टेन ए का मान, तो टेन ए का मान निकालेंगे तो टेन ए का मान किस प्रकार से निकालते हैं, तो यहाँ पे आप देखिए कि टेन ए बराबर क्या होता है, मैं यहीं पे निकाल देता हूं, टेन ए बराबर यहाँ पे क्या टेन, तो टेन ए बराबर क्या, अभी आपको मैंने यहाँ पे बताया था कि टेन थीटा बराबर क्या होता है, पी बाई बी, तो P by B tan theta बराबर क्या होता है, पी बाई बी। तो यहाँ पे देखिए पी, पी का मान कितना दिया गया चार, तो चार हो गया, और नीचे कितना है थ्री, तो थ्री हो गया, यानी फोर बाई थ्री आ गया। ये हम लोग सीख लिए। और दूसरा क्या है हमारा, दूसरा को भी हम लोग सोल्व कर लेते हैं। अब इसी एंगल यानी इस एंगल से हम लोग कर लिए, अब त्रिभुज ABC में ही हम लोग चलेंगे, तो क्या, लेकिन क्या है कौन सी से चलेंगे, ये क्या है हमारा कौन सी, तो कौन सी से चलेंगे हम लोग, कौन सी से चलेंगे। तो चलिए कौन सी के लिए यहाँ पे मैं लिख लेता हूं कौन सी के लिए, कौन सी के लिए, कौन सी के लिए मैं लिख लेता हूं। तो दोस्तों कौन सी के लिए किसे क्या बोलेंगे, तो कौन सी के लिए यानी कौन सी के सामने की भुजा को क्या कहेंगे, लंब कहेंगे। तो यहाँ पे मैं लिख लेता हूं लंब, लंब को क्या बोलते हैं, परपेंडिकुलर पी, तो पी बराबर कितना देगा हमारा, इसके सामने की भुजा क्या है, ए बी है, तो ए बी, तो ए बी का मान कितना दिया गया है, थ्री सेंटीमीटर, तो थ्री सेंटीमीटर हो गया। अब चलिए, अब 90 डिग्री के सामने की भुजा को छोड़ ही देना है, उसे कर्ण बोलते हैं। जिस दो ही चीज में कंफ्यूजन होता है, लंब और आधार। तो लंब क्या है, जिस कौन से आप चल रहे हैं उसके सामने की भुजा को लंब कहेंगे, तो ये तो काम हमारा हो गया। तो तीसरी भुजा कौन बच गया, ए। अब ए के सामने की भुजा क्या कहेंगे, आधार कहेंगे। तो चलिए आधार बराबर क्या हो जाएगा यहाँ पे हमारा आधार, आधार को क्या बोलते हैं, बेस, तो बी लिख देते हैं। बी बराबर क्या हो जाएगा हमारा फोर सेंटीमीटर, यानी BC, BC बराबर यहाँ पे क्या होगा फोर सेंटीमीटर, फोर सेंटीमीटर हो गया हमारा। अब चलिए हम लोग टेन सी का मान निकालते हैं, टेन सी, तो टेन सी, टेन सी बराबर क्या होता है, यानी टेन, टेन का मान क्या होता है नहीं मालूम है तो यहाँ पे सीधे आप लिख लीजिएगा, मुझे तो मालूम है लेकिन मैं आपसे पूछ रहा हूं। तो लाल बटा कक्का होता है ना, लाल बटा के के ए, तो इस प्रकार से देख सकते हैं साइन कॉस टेन, टेन का क्या हो गया लंब बटा आधार। इस प्रकार से आप पकड़िएगा जिस प्रकार से मैं पकड़ रहा हूं, मुझे याद है लेकिन मैं दोस्तों आपको बता रहा हूं। तो ये हो गया। तो यहाँ पे क्या हमारा टेन सी का मान क्या हो जाएगा, लंब बटा आधार। अभी तो मैंने आपको बताया था क्या होता है पी बाई बी, तो P बाई बी यहाँ पे लिखेंगे तो P बाई बी, तो tan C के लिए क्या हो जाएगा P, तो tan C के लिए P क्या है ए बी, तो ए बी लिखते हैं, ए बी बट्टा क्या हो जाएगा हमारा आधार बी सी, तो बी सी लिखेंगे, तो बराबर क्या हो जाएगा ए बी का मान कितना है थ्री बाई फोर, ये हो गया हमारा आंसर, ये आंसर हो गया। अब यहाँ पे देखिए टेन ए का मान कितना आया फोर बाई थ्री आया, टेन ए का मान कितना आया मेरे फ्रेंड फोर बाई थ्री, क्योंकि हम लोग क्या कोण ए से चले हैं, एंगल ए से चले हैं। और क्या टेन सी का मान कितना आया है, इसका अपोजिट आ गया थ्री बाई फोर, यानी जिस एंगल से आप चलेंगे तो इसमें इसके मान में परिवर्तन होता है। तो आप देख लीजिए कि हम लोग एक तीर से कितने निशाने कर रहे हैं। इसी प्रकार से मैं हर वीडियो को, हर वीडियो में इस प्रकार से मैं बताता हूं, हर क्वेश्चन को इसी प्रकार से सोल्व करेंगे। तो दोस्तों ये वीडियो आपको कैसी लगी प्लीज एक प्यारा सा कमेंट करके बताएं, और ये वीडियो आपको थोड़ी भी अच्छी लगी तो प्लीज अपने दोस्तों के पास शेयर जरूर करें। तो इस वीडियो में किसी भी प्रकार की कोई कमी आती है तो प्लीज एक कमेंट जरूर करें ताकि उसमें सुधार हो जाएंगे। और इसी प्रकार से हम लोग हर क्वेश्चन को एक से लेकर के पूरे क्वेश्चन को हम लोग सोल्व करेंगे। मैंने ये एग्जांपल बताया है कि इस प्रकार से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो आप अपने बुक से क्वेश्चन को बनाइए और किसी भी प्रकार के डाउट होते हैं तो आप कमेंट कर दीजिए कि सर केसी सिन्हा का ये क्वेश्चन हमसे नहीं बन रहा है, तो मैं उसका सॉल्यूशन बता दूंगा। तब तक के लिए धन्यवाद, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।